जय हिंद दोस्तों। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं class 12th संस्कृत का syllabus जो आपके बोर्ड एग्जाम 2022 और 23 के लिए रहने वाला है। और इससे पहले मैं ये भी आपका समस्या क्लियर कर दूं, बहुत सारे बच्चों का कमेंट आ रहा है कि सर ये syllabus इस बार चेंज हुआ है या नहीं हुआ है। तो मैं बता देना चाहता हूं दोस्तों, जो syllabus आपका बोर्ड एग्जाम 2021 और 22 के लिए था वही syllabus बोर्ड एग्जाम 2022 और 23 के लिए भी रहने वाला है। इस बार syllabus में कोई भी चेंजिंग नहीं हुआ है। अगर आप चाहते हैं इस syllabus के अनुसार तैयारी करना और तो आपको मैं syllabus बता दे रहा हूं, इसी के अनुसार आप तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। और आप ये भी चाहते हैं अगर आपका बोर्ड एग्जाम में 90% प्लस रिजल्ट बने, आप टॉपर की लिस्ट में आना चाहते हैं तो इस चैनल के माध्यम से तैयारी करिए, आपका आसानी से 90% प्लस रिजल्ट बन जाएगा। इस चैनल पर जल्दी मैं स्टार्ट करने वाला हूं class 12th के सभी सब्जेक्टों का जो बोर्ड एग्जाम के लिए तैयारी कराऊंगा दोस्तों, जो बोर्ड एग्जाम के लिए सबसे बेहतर साबित होगा। मैं टिक टिप्स सब कुछ आपको बताने वाला हूं, बस इस चैनल से आप जुड़े रहें, ठीक है। तो चलो देखो दोस्तों, आपको पहले क्या क्या नहीं पढ़ना यहाँ पर हम आपको बताते हैं। खंड क ख, यहाँ पे देखिए खंड, खंड क से क्या हटाया गया और खंड ख से क्या हटाया गया। सबसे पहले आप इसको समझ लीजिए। खंड क में आपको निर्गतयाम केयूरकेण सह से लेकर आनंदस्य अधच्छ गच्छन से लेकर यहां तक आपको नहीं पढ़ना है, ठीक है, ये आपको नहीं पढ़ना है। खंड ख आपका पद्य है, पद्य में आपको क्या नहीं पढ़ना है, द्वितीय सर्ग अर्थात श्लोक संख्या जो 65 से लेकर 75 तक है, इसको आपको नहीं पढ़ना, ठीक है। अब खंड च व्याकरण है, व्याकरण में आपको दिखा दे रहा हूं क्या क्या हटाया गया है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए या कहीं पर आप लिख लीजिए, इसको आपको नहीं पढ़ना, ठीक है। क्लियर हो गया? तो आप समझ चुके होंगे कि आपको क्या क्या नहीं पढ़ना है। कारक एवं विभक्ति के अंतर्गत क्या नहीं पढ़ना है, व्यंजन संधि के अंतर्गत क्या नहीं पढ़ना है, विसर्ग संधि के अंतर्गत क्या नहीं पढ़ना है, शब्द रूप, सर्वनाम, धातु रूप, उभय पद, ये सब यहाँ पे देखिए कुछ हटा दिया गया इसके अंदर, ठीक है। कुछ syllabus काट दिया गया है, पहले से ही हटाया गया, ठीक है। तो ये सब आपको नहीं पढ़ना है, मैं क्लियर कर दे रहा हूं यहीं पे। अब बाकी जो आपका बच रहा है syllabus, उसमें आपको क्या क्या पढ़ना है ये बता दे रहा हूं, और जो पढ़ना है वो कितने अंक का आपके बोर्ड एग्जाम में पूछा जाएगा ये भी मैं आपको यहीं पर समझा दे रहा हूं, ठीक है। तो देखो दोस्तों, सबसे पहले आपका पेपर है, बता दूं 100 पूर्णांक का होगा। जो आपका पेपर होगा वो कितने अंक का होगा दोस्तों, 100 नंबर का आपका पेपर होगा, ठीक है। तो 100 अंक का होगा तो यहाँ पे कुछ न कुछ दोस्तों खंड होंगे, तो खंड यहाँ पे 4 से 5 खंडों में आपका पेपर बनेगा। तो खंड क में क्या पढ़ना है, खंड ख में क्या पढ़ना है, यहाँ पे आप समझते चलिए। खंड जो क होगा 20 अंक का होगा, 20 अंक का प्रश्न पूछा जाएगा। वह प्रश्न क्या होगा आप समझ लीजिए। देखिए यहां प्रश्न में क्या बोला रहेगा, पहला जो प्रश्न आएगा 10 अंक का आएगा, उसमें गद्यांश के आधार पर प्रश्नोत्तर की बात किया रहेगा, ठीक है। और कहां से कहां तक गद्यांश होगा यहां पर आप देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद कथात्मक पात्रों का चरित्र चित्रण पूछेगा, जो अधिकतम सौ शब्दों तक लिखना होगा आपको, ठीक है, सौ शब्दों में लिखना होगा, वो भी हिंदी में लिखना होगा, ये चार अंक का पूछा जाएगा। और रचनाकार का जीवन परिचय एवं गद्य शैली हिंदी अथवा संस्कृत में अधिकतम आपको सौ शब्दों तक लिखना होगा, ये कितने अंक का पूछा जाएगा, चार अंक का पूछा जाएगा, ठीक है। और संदर्भित पुस्तक से संबंधित वैकल्पिक प्रश्न आएँगे जो दो अंक का आएगा, तो ये खंड क के अंतर्गत आएगा जो कि गद्य है, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं खंड ख की तरफ, तो खंड ख को भी हम समझ लेते हैं। खंड ख जो है दोस्तों, ये भी आपके बोर्ड एग्जाम में 20 अंक का पूछा जाएगा, ठीक है। तो 20 अंक का जब यहां से पूछा जाएगा तो इसमें भी कितने प्रश्न आएंगे, चार प्रश्न आएंगे। पहला जो होगा, किसी श्लोक की संदर्भ सहित हिंदी में व्याख्या करने के लिए बोलेगा, जो सात नंबर का होगा। और किसी श्लोक की संदर्भ सहित संस्कृत में व्याख्या करने के लिए बोलेगा, जो सात नंबर का होगा। कवि परिचय एवं काव्य शैली पूछेगा, जो चार नंबर का होगा। काव्यगत तथ्यों एवं भावों पर आधारित वैकल्पिक प्रश्न आएगा, जो दो नंबर का होगा। तो 20 खंड क से 20 खंड ख से 40 नंबर का यहां से आपका पेपर तैयार होता है। अब खंड ग की तरफ आते हैं, जो नाटक से रिलेटेड होगा, यहां से भी 20 प्रश्न, 20 नंबर का प्रश्न आएगा। अब इसमें क्या-क्या पढ़ना है, चलिए इसको भी मैं आपको बता देता हूं। अब देखिए दोस्तों, खंड ग के अंतर्गत नाटक में आपको क्या-क्या पढ़ना है। मैंने आपको बताया कि 20 नंबर का प्रश्न यहां से भी आएगा नाटक से। तो नाटक में बोलेगा पाठगत नाटक के किसी गद्यांश अथवा पद्य की संदर्भ सहित हिंदी में व्याख्या कीजिए, जो सात नंबर का आएगा। और टेंशन मत लीजिए दोस्तों, जो मैं आपको नाटक पढ़ने के लिए बता दूंगा, गद्य पढ़ने के लिए बता दूंगा, पद्य पढ़ने के लिए बता दूंगा, अगर उतना तैयार करके चले जाओगे तो आपके बोर्ड एग्जाम में उससे एक भी प्रश्न बाहर नहीं आएगा, जितना मैं बता दूंगा अगर उतना तैयार करके आप चले जाओगे तो, ठीक है। कम समय में अगर आप बेहतर तैयारी करना चाहते हैं बोर्ड एग्जाम 2023 की, तो आप इस चैनल से जुड़ना मत भूलिए, ठीक है। चलिए दोस्तों देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, पाठगत नाटक के अंशों से सूक्ति परक पंक्ति की संदर्भ सहित हिंदी में व्याख्या, जो सात नंबर का आएगा। नाटककार का जीवन परिचय एवं नाट्य शैली, जो अधिकतम सौ शब्दों का लिखना होगा, वो चार नंबर का आएगा। और संदर्भित पुस्तक से संबंधित वैकल्पिक प्रश्न जो दो नंबर का आएगा। तो बीस यहां से हो गया। अब खंड घ की बात कर लेते हैं, यहां से निबंध आएगा, निबंध दस नंबर का पूछा जाएगा। अब खंड अंग जो है, यहां से अलंकार पूछा जाएगा, वो कितने नंबर का होगा, तीन नंबर का होगा, समझ रहे हो ना। और खंड च जो होगा व्याकरण से संबंधित होगा। अब इस व्याकरण में बहुत सारे मतलब टॉपिक हैं, जैसे कि अनुवाद पूछेगा, ऐसे हिंदी वाक्यों का संस्कृत में अनुवाद जहां उपपद विभक्तियों का प्रयोग हो, तो ये आठ नंबर का आएगा।
कारक तथा विभक्ति तीन नंबर का आएगा, समास तीन नंबर का आएगा, संधि तीन नंबर का आएगा, शब्द रूप तीन नंबर का आएगा, धातु रूप तीन नंबर का आएगा, प्रत्यय दो नंबर का आएगा, वाच्य परिवर्तन दो नंबर का आएगा। तो ये सब मेरे पर छोड़ दो, इसकी तैयारी मैं कराने वाला हूं, ठीक है। अब समझ चुके हो ना कि आपको क्या क्या पढ़ना, कितने जो जो पढ़ना है कितने नंबर का आएगा। अब आप ये भी देख लो कि क्या क्या पढ़ना है। अभी तक आपने देखा कि क्या क्या आपको नहीं पढ़ना है और जो जो पढ़ना है वह कितने नंबर का आएगा मैंने आपको बता दिया। लेकिन जो जो पढ़ना है तभी तो आपने देखा नहीं कि क्या क्या पढ़ना है। अभी तक तो आपने यही देखा कि आपको क्या क्या नहीं पढ़ना है। तो समझ लो आपको क्या क्या पढ़ना है। खंड क में ये टॉपिक पढ़ना है यहां से यहां तक, खंड ख में यहां से यहां तक, खंड ग में यहां से यहां तक, खंड घ में यहां से यहां तक, खंड अंग में यहां से यहां तक, ठीक है। तो ये कुछ है टॉपिक आपको, और खंड च में भी मैं दिखा दे रहा हूं। तो खंड च में यहां पे देख लीजिए कुछ ये टॉपिक हैं, इसको भी आप देख लीजिए। थोड़े से और बचे टॉपिक उसको भी मैं दिखा देता हूं, स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। मैं बार बार यहाँ पे पढ़ के सुनाऊंगा तो वीडियो 30-30 मिनट 25-25 मिनट का बनेगा, जो आप देखना पसंद नहीं करोगे। और बहुत सारे बच्चों का डाटा कम होता है, तो मैं सोचता हूं कि इस कम समय में अच्छा वीडियो बन जाए तो बच्चे अपना डाटा भी बचा लेंगे और अच्छे से देख भी लेंगे, ठीक है। तो चलो देख लेते हैं दोस्तों, खंड च के अंतर्गत व्याकरण के अंतर्गत अभी कुछ टॉपिक और भी बचे हैं। अब देखो दोस्तों, खंड च के अंतर्गत यहां से भी और कुछ टॉपिक हैं, स्क्रीनशॉट ले लो, जो आपको दिख रहा है इसका स्क्रीनशॉट आप लेते चलो, ठीक है, इसका लेते चलो स्क्रीनशॉट। और क्या क्या पढ़ना है यहाँ पे सब कुछ आपको दिख रहा होगा, ठीक है। यहाँ तक स्क्रीनशॉट ले लिया आपने, चलो और आगे ले लो यहाँ, और यहां से यहां तक ले लो स्क्रीनशॉट, ठीक है। तो यही कुछ टॉपिक बचे हैं जो आपको पढ़ने हैं। क्लियर हो गया, समझ आ गया? तो दोस्तों आप लिखना चाहो तो लिख लो, नहीं तो स्क्रीनशॉट लेकर रख लो। लेकिन आपसे यही रिक्वेस्ट है कि जब आप पढ़ने बैठे तो syllabus को साथ में लेकर जरूर बैठें। अगर खुद से पढ़ने आप बैठ रहे हैं अपने से, तो सेल्फ तैयारी कर रहे हैं इस समय, तो आप syllabus को लेकर जरूर बैठे, नहीं तो अगर मैं तैयारी कराऊंगा तो syllabus के साथ ही कराने वाला हूं, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। कैसा लगा है वीडियो? वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके इस चैनल से जुड़ जाओ। अगर बोर्ड एग्जाम 2023 में कुछ बेहतर करना चाहते हो तो एक बार जुड़ कर देखो, आपको बहुत कुछ लाभ होने वाला है इस चैनल के माध्यम से, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, हम आपसे मिलते हैं अगले वीडियो में नेक्स्ट सब्जेक्ट के syllabus के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।